Hello defence lover, welcome to my channel defence arena zero zero seven. तो दोस्तों, आज बहुत ही दुखद एक खबर निकल के आ रही है और उसे बताने का मेरा मन नहीं कर रहा है, लेकिन न्यूज़ है तो बतानी ही पड़ेगी। तो आपको बता दूं कि पंजाब के मोगा एक जगह, वहां पर एक डेली रूटीन पर ट्रेनिंग के लिए एक पायलट ने उड़ान भरी mig-21Bison से और वह क्रैश हो गया। और आपको बता दूं, इस crash में जो ग्रुप कैप्टन थे ए गुप्ता, वो शहीद हो चुके हैं। देखो, आपको बता दूं crash का क्या कारण है अभी तक कुछ पता नहीं लग पाया है। पहले इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी तब जाके crash का पता लग पाएगा। सो उस समय तक कुछ भी कहना ये गलत है और अफवाहों पर ध्यान मत देना। लेकिन आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो mig-21 का crash आज कोई नई बात नहीं है, क्योंकि mig-21 काफ़ी पुराने फाइटर जेट हो गए हैं और मेरे ये समझ में नहीं आता कि इंडिया इन फाइटर जेटों को यूज़ क्यों कर रहा है। और इस चीज़ को छोड़िए, यदि हम बात कर लेते हैं पूरे crash हिस्ट्री की, तो 1970 से लेके अब तक इंडिया ने अपने 170 जाबाज पायलट इन क्रैशों में खोए हैं, जबकि 40 से ज़्यादा सिविलियनों की भी इनमें मौत हो गई है। तो आपको बता दूं कि जो mig-21Bison है, इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है और इंडियन एयरफोर्स इन्हें रिटायर्ड क्यों नहीं कर रहा, क्या इसकी मजबूरी है या इसका कोई विकल्प नहीं है। देखो, भारत एयरफोर्स जो है, भारतीय एयरफोर्स जो है, mig-21 को एज ए फाइटर और इंटरसेप्टर के तौर पर यूज़ करती है। और आपको बता दूं इंटरसेप्टर्स क्या होते हैं। जैसे कोई दुश्मन का फाइटर जेट आपकी सीमा में आता है तो उसे इंटरसेप्ट करते हैं और फिर उन पे अटैक करने के लिए जो फाइटर जेट्स जाते हैं उसके तौर पर mig-21 को इंडियन एयरफोर्स यूज़ करती थी, क्योंकि इसकी जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि 2200 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा की इसकी स्पीड है। लेकिन ये फाइटर जेट काफ़ी पुराने हो चुके हैं, यानी कि करीबन करीबन इन फाइटर जेटों को 70 साल बने हुए हो चुके हैं। देखो, आपको बता दूं कि जो mig-21 है बाइसन, इसकी पहली उड़ान हुई थी 1955 में और इसका इंट्रोडक्शन हुआ था उन्नीस सौ उनसठ में। देखो, ये फाइटर जेट इतने पुराने, इस चीज़ का अंदाज़ा आप लगा दो कि रशिया ने इनको बनाना 1985 के बाद इन्हें बनाया नहीं है, यानी कि 1985 से पहले ही इन्हें बनाया था। और ये उस समय के काफ़ी बेहतरीन फाइटर जेट्स माने जाते थे, क्योंकि इनकी जो संख्या थी वो ग्यारह हज़ार चार सौ छियानवे के समथिंग थी। और आपको एक और चीज़ बता दूं कि ये 10,645 की संख्या में यूएसएसआर, यानी कि जब सोवियत यूनियन का विघटन नहीं हुआ था उस समय बने थे, और 840 की संख्या में इंडिया में बनाए गए थे, यानी कि इनका जो प्रोडक्शन प्लांट था वो इंडिया में भी था।
और देखो आपको एक और चीज़ बता दूँ कि इसमें इस फाइटर जेट की ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी ली थी चाइना ने और इसी के आधार पर चेंगदू जे सेवन चाइना ने बनाए और वो भी काफ़ी भारी मात्रा में, यानी कि हज़ारों की संख्या में चेंगदू जे सेवन चाइना ने भी बनाए। देखो आपको बता दूं कि ये जो फाइटर जेट्स हैं इनकी जो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट की जो क्षमता है वो 8800 केजी की है। और आपको यहाँ ध्यान करने वाली बात है, बात करें इसके ग्रॉस वेट की तो इस 8725 केजी का है, यानी कि दो आर थ्री एस मिसाइल्स के साथ इसका वेट 8725 केजी हो जाता है और इसका जो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है वो 8800 केजी का है। तो आप यहीं से एक बात का अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये ये जो फाइटर जेट थे इतने पुराने हो गए हो गए थे कि इसमें सिर्फ दो मिसाइल्स ही यूज की जा सकती हैं। और देखो यहीं बात करते हैं हम इसके पावर की, तो इसमें टॉम नैस की R two five three hundred after burning turbojet engine use होता है, जो कि सिंगल इंजन है। पहले तो ये इसमें सिंगल ही इंजन यूज़ होता है। और ये ड्राई थ्रस्ट की बात करें तो 40.18 किलो न्यूटन और इसका आफ्टर बर्नर की बात करें तो 69.58 किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है, जो कि आज के जनरेशन के किसी फाइटर जेट की कंडीशन को फॉलो नहीं करता है। यानी कि आज के कंडीशन में मिनिमम जो ड्राई थ्रस्ट होती है वो 70 किलो न्यूटन की होनी ही चाहिए और आफ्टर बर्नर 100 प्लस होनी चाहिए। इसलिए ये जो फाइटर जेट्स है रिटायर्ड होने चाहिए थे इंडियन एयरफोर्स में, लेकिन इंडियन एयरफोर्स ने पता नहीं किस वजह से इन्हें रिटायर नहीं किया। आप ये मान लीजिए कि इंडियन एयरफोर्स में फाइटर जेट्स की कमी है या फिर जो भी हो, लेकिन रिटायर्ड हो जाने चाहिए थे अब तक। देखो बात करें इसकी रेंज की, जब ये फाइटर जेट 11,000 मीटर की हाइट पे उड़ता है तो इसकी रेंज 660 किलोमीटर की होती है। जब ये फ्रीली उड़ रहा होता है यानी कि इसमें कुछ भी वेट नहीं होता है, कोई भी मिसाइल इक्विप्ड नहीं होती है, लेकिन यदि इसमें हम दो आर थ्री एस मिसाइल इक्विप्ड कर देते हैं तो इसकी रेंज घटकर 604 किलोमीटर की रह जाती है 11,000 मीटर पे। लेकिन अब आपको एक और चीज़ बता देता हूँ मैं इसमें, यदि इसमें एक ड्रॉप टैंक यानी कि एडिशनल फ्यूल टैंक इसमें लगा दिया जाता है 800 लीटर का और इसमें दो मिसाइल यानी कि आर थ्री एस इक्विप्ड कर दी जाती हैं तो इसकी रेंज बढ़ के हो जाती है 793 किलोमीटर। कितनी ऊंचाई पर? 10,000 मीटर की ऊंचाई पर। यानी कि बात करते हैं इसके हम कॉम्बैट रेडियस की, तो ये 400 किलोमीटर तक एनिमी को मारने जा सकता है क्योंकि इसे वापस भी आना होता है। देखो आपको बता दूं कि ये जो फाइटर जेट्स थे इंडिया ने सिर्फ पाकिस्तान को काउंटर करने के लिए ही खरीदे थे, क्योंकि देखो आपको बता दूं कि पाकिस्तान का जो क्षेत्रफल है काफ़ी ज़्यादा बड़ा नहीं है, यानी कि 400 किलोमीटर की रेंज में पाकिस्तान की काफ़ी अंदर तक घुसा जा सकता है। लेकिन यह बात काफ़ी पुरानी हो चुकी है।
और इसीलिए बढ़ती हुई कैजुअलिटियों को देखकर अब इंडियन एयरफोर्स को इन फाइटर जेट को रिटायर्ड कर देना चाहिए या अभी और यूज़ करना चाहिए, क्योंकि आपको बता दूं कि जो इंडियन एयरफोर्स ने बताया है कि अभी हम इन्हें 2025 तक यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि जब तक हमारे जो इंडिजीनियस तेजस है वो हमें नहीं मिलता है तब तक हम इनको रिटायर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी जो स्क्वाडन है वो काफ़ी कम हो जाएंगी। लेकिन मेरे हिसाब से जो फाइटर जेट्स किसी यूज़ के नहीं है, सिर्फ दिखाने के लिए, उससे अच्छा है कि उन्हें रिटायर कर दिया जाए और नंबर से कुछ नहीं होता है, इन कैजुअलिटियों को रोका जाए। सो आपको क्या लगता है प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।